Toppers tips, how to prepare for CTET in just one month. आप क्यूरियस है जानने के लिए कि कैसे एक महीने की तैयारी में आप लोग CTET के एग्जाम को 101% क्लियर करेंगे, तो आपको मैं welcome करता हूं बैक टू स्कूल के चैनल पर। आज की ये वीडियो पूरी डिटेल्ड वीडियो होगी जिसके अंदर हम एक महीने में टॉपर्स जो रणनीति अपनाते हैं उसको चर्चा करेंगे और ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि मैं आपको इस पूरे CTET के एग्जाम में गाइड करूंगा और मैं नहीं चाहता कि आप एक नंबर से दो नंबर से फेल हो। आपने पिछली बार जितने नंबर स्कोर किए थे उससे पांच नंबर ज्यादा आएंगे ये वीडियो देखने के बाद, इसकी गारंटी 101% मेरी। पहली बार एग्जाम देने जा रहे हो आप 120 के करीब नंबर लेकर आएंगे और आप बार बार फेल हो रहे हैं तो अब की बार आपको फेल नहीं होने दूंगा मैं, क्योंकि इस पूरी वीडियो में एक महीने के टाइम के अंदर आप कैसे CTET के एग्जाम को उखाड़ कर फेंक देंगे वो हम बात करेंगे। और ऐसा होगा क्योंकि मैं बताऊंगा CTET प्रिपरेशन के टिप्स, यानी कि how to prepare for CTET at home in a month, यानी कि within a month you will find out you are a changed person, आप बदल चुके होंगे अगर आप इस तरीके को अपनाते हैं। इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्या, इस वीडियो के अंदर हम CTET के कंसेप्ट के बारे में समझेंगे, उसके सिलेबस के बारे में देखेंगे, एक महीने के अंदर आपको क्या-क्या करना है क्या-क्या नहीं करना है वो बताऊंगा। उसके बाद बुक्स के बारे में बताऊंगा कि इस टाइम पर कौन से बुक आप पढ़े, नोट्स अगर आप बनाएं तो कैसे नोट्स बनाएं, और लास्ट में प्रो टिप्स भी देने वाला हूं, वो आपके पांच नंबर बढ़ा देंगे। ये मैं आपको गारंटेड गारंटेड 200% गारंटी दे रहा हूं। तो वो प्रो टिप्स तक आपको वीडियो तो जरूर ही देखनी है, ये आदत छोड़ देना इस वीडियो में स्किप करने की। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो आपको पसंद आए तो बस एक लाइक का बटन दबा देना और कुछ नहीं चाहिए आपसे। चलिए दोस्त शुरू करते हैं। अब देखा जाए तो CTET के एग्जाम को रह गया है एक महीना, 31 जनवरी को आपका एग्जाम है। इस एक महीने में हमें CTET का तोड़ निकालना होगा और टेंशन मत कीजिए, मैं निकाल चुका हूं वो तोड़, बस आपको ये वीडियो देखनी है। एक महीने के अंदर 30 दिन के अंदर घर बैठे कैसे CTET के एग्जाम में 120 नंबर लेने हैं वो इस पूरी वीडियो में अगर आप समझकर उठ गए तो आपको पूरे CTET के एग्जाम में कोई रोक नहीं पाएगा। सफलता आपके कदमों को चूमेगी और आप बोलोगे सर अब की बार CTET होगा पार। चलिए दोस्त, सबसे पहले तो एग्जाम के pattern को समझना जरूरी है। You have to know the CTET exam pattern. CTET के एग्जाम की अगर मैं pattern की बात करूं दोस्तों, तो यहां पर आपने देखा होगा कि जो अलग-अलग कोर्सेज हैं, जैसे SSC हुआ, MTS हुआ, या जो दूसरे आपके एग्जाम्स होते हैं, ये उनसे बिल्कुल अलग है।
बिल्कुल अलग है ये उनसे। CTET का एग्जाम बिल्कुल अलग। कैसे अलग हुआ? इसके अंदर कुछ खासियत है कि आपको इसके अंदर 150 क्वेश्चंस दिए जाएंगे। टोटल क्वेश्चन आपको एग्जाम में कितने मिलेंगे? 150। उसके लिए आपको 150 ही मिनट दी जाएगी, यानी कि ज़्यादा टाइम वेस्ट आप नहीं कर सकते हैं। आपको एक क्वेश्चन एक मिनट में करना पड़ेगा, वरना आप पीछे रह जाएंगे। उसके अलावा ये एग्जाम आपका offline मोड में कंडक्ट होता है। आजकल टीचिंग के मैक्सिमम एग्जाम्स जो होते हैं वो offline नहीं ऑनलाइन शिफ्ट हो गए हैं, लेकिन आपका CTET अभी भी offline तरीके से ही आपको देखने को मिलेगा एग्जामिनेशन सेंटर में। और ये जो एग्जामिनेशन होगा ये रिटन नहीं होता है, ये होता है आपका objective type question, यानी कि ये जो 150 क्वेश्चन आएंगे जो आपको 150 मिनट में करने पड़ेंगे, ये एमसीक्यू की फॉर्म में होंगे। क्लियर हुई बात? और ये जो आपके पांच सेक्शन होंगे जो आपको करने पड़ेंगे, ये 30-30 क्वेश्चंस के होंगे, यानी ये जो 150 नंबर होंगे ये पांच सब्जेक्ट्स में बटे हुए होंगे। 30-30 मार्क्स के पांच सब्जेक्ट। वो पांच सब्जेक्ट कौन से हैं ये देखिए। देखिए, Child Development और Pedagogy यानी कि बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, दूसरा है आपका मैथ्स, तीसरा है ईवीएस और फिर दो लैंग्वेज। तो पांच सब्जेक्ट्स के अंदर आपके 150 नंबर सिमट जाते हैं, जिसके अंदर तीन सब्जेक्ट हैं, Child Development, मैथ्स और ईवीएस, और उसके अंदर लैंग्वेज एक और दो, जिसको आप कोई भी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। लैंग्वेज वन में आप हिंदी भी ले सकते हैं, English भी ले सकते हैं, टोटल 20 लैंग्वेजेस की होती हैं। तो ये पांच सब्जेक्ट आपको करने पड़ेंगे, जिसके अंदर से 30-30 मार्क्स के आएंगे। और आपको पता लग गया यहां पर कि अगर हम 30 को मल्टीप्लाई कर देते हैं 5 से, तो यहां पर आ जाता है 150। और ये पांच सब्जेक्ट आपको सॉल्व जो करने हैं वो आपको करने हैं 150 मिनट में ही, एक क्वेश्चन के लिए एक नंबर, दो लैंग्वेज, तीन सब्जेक्ट। अब Negative Marking, Negative Marking बिल्कुल नहीं होती है CTET के एग्जाम में। तो CTET के एग्जाम में आपको एक भी नंबर छोड़कर नहीं आना है। अगर आपके पास टाइम बिल्कुल नहीं रहता है तो आप बेशक कुछ भी करें, लेकिन छोड़कर नहीं आना, क्योंकि नो Negative Marking. वैसे तो 0.25 की होती है Negative Marking टीचिंग के एग्जाम्स में, लेकिन CTET के एग्जाम में कोई Negative Marking नहीं होती है। उसके अलावा दोस्त याद रखना है कि ये CTET का एग्जाम आपका दो पार्ट में होता है, पेपर वन और पेपर टू। और पेपर वन और पेपर टू का जो syllabus होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है, ठीक है, बिल्कुल डिफरेंट होता है ईच पेपर के लिए, क्योंकि जो पेपर वन होता है वो प्राइमरी टीचर के लिए होता है और जो पेपर टू होता है वो वो होता है आपके टीजीटी जो है टीचर्स के लिए। तो यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू दो भागों में CTET के एग्जाम को तोड़ा गया है। पेपर वन के अंदर दोस्त आपके CDP, आपकी दो लैंग्वेज, ईवीएस और मैथ्स आता है, पांच सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन जैसा मैंने बताया, तीन सब्जेक्ट दो लैंग्वेज। वैसे ही अगर आप पेपर टू की बात करें तो पेपर टू में CDP आता है, लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू आती है, लेकिन यहाँ पर जो है ईवीएस की जगह पर social science आ जाती है, या फिर social science नहीं है आपके पास तो मैथ्स और साइंस आ जाएगी। ठीक है दोस्त, तो ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन पेपर टू वालों के लिए होता है और ये कॉम्बिनेशन आपका पेपर वन वालों के लिए होता है। आप ये मत सोचिए कि पेपर वन ज़्यादा टफ पेपर होगा पेपर टू से या पेपर टू ज़्यादा टफ होगा, दोनों का डिफिकल्टी लेवल लगभग सेम रहता है, लेकिन दो तरह का होता है। याद रखना दोस्त कि जो CTET का सब्जेक्ट है उसमें आपको क्लैरिटी चाहिए। CTET के एग्जाम के अंदर वेरियस सब्जेक्ट आते हैं, आपने यहां पर देखा कि अलग-अलग वेरियस सब्जेक्ट आएंगे, इसीलिए आपको एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी जो कवर करे नियरली हर टॉपिक को हर सब्जेक्ट के। क्योंकि दोस्त जो CTET का जो सिलेबस है वो किसी एक, एक उसमें तो है नहीं, तो आपको पांचों सब्जेक्ट के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। मैंने मैक्सिमम स्टूडेंट्स को देखा है कि सिर्फ Child Development के ऊपर ध्यान देते हैं, लेकिन बाकी के चार सब्जेक्ट में उनको इतना ध्यान देते हुए मैंने देखा नहीं। तो वो गलती आप नहीं करेंगे। जितना टाइम CDP, CDP के दो उतना ही टाइम दूसरे सब्जेक्ट को भी दें, क्योंकि जो आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो होनी चाहिए आपके पांचों सब्जेक्ट को कवर करने वाली। अब अपने वीक एरियाज को स्ट्रेंथ आपको करना है। अगर इस 30 दिन के अंदर आपको 120 प्लस नंबर चाहिए, और मैं अब आपको बताऊंगा कि इंपॉर्टेंट टिप्स कौन से हैं जो इंप्रूव करेंगे आपके वीक एरियाज को। वीक हो किसी भी सब्जेक्ट में इन पांच में से, कैसे उस वीकनेस को तोड़ना है, ये पावर टिप्स अब देख लो। इंपॉर्टेंट टिप्स किस चीज से related, improve your weak areas effectively, क्योंकि वीक एरियाज को हमें कवर करना है, 30 दिन में हो जाएंगे। सबसे पहला है आइडेंटिफाई योर वीक एरिया, यानी कि अपने वीक एरिया को आइडेंटिफाई करें, पता लगाएं कि आप कौन से एरिया में वीक हैं, कौन से सब्जेक्ट में वीक हैं, और आपको लेवल ऑफ इंप्रूवमेंट भी देखना पड़ेगा। अगर आपने देखा कि आप मैथ्स के अंदर बिल्कुल जीरो हैं, आपको शुरुआत से सीखना पड़ेगा, तो अभी से उसको करना शुरू कर दो। आइडेंटिफाई करना पड़ेगा अपने वीक एरियाज को, ठीक है। टाइम आएगा जब देख लेंगे, ये वाला अप्रोच छोड़ना पड़ेगा। और try to learn and cover all the basic concept to strengthen your roots and start working on your weak areas, यानी कि आपको बेसिक से पढ़ना स्टार्ट करना है। मैंने स्टूडेंट देखे हैं कि वो डायरेक्ट हाई लेवल का पढ़ने लगते हैं। वैसे तो यूट्यूब पर हाई लेवल का पढ़ाया नहीं जाता है ज़्यादातर टीचर के द्वारा, लेकिन आप जब भी पढ़ना शुरू करें तो आपको अपनी रूट्स को मजबूत करना पड़ेगा। इसलिए आप बेसिक कंसेप्ट पढ़ें, क्योंकि बेसिक कंसेप्ट पढ़ने से आपकी समझ बनेगी और जैसे जैसे आपकी समझ बनेगी टफ चीज़ें भी आपको समझ में आएगी।
आपके जो प्रीवियस रिकॉर्ड हैं उनको देखें और identify your weak areas where improvement is required. ये कोई भी नहीं करता है और ना ही आपको पूरे यूट्यूब में ये कोई बताएगा। आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट पहले CTET का एग्जाम दे चुके हैं, तो अपने पहले वाले रिजल्ट को खोलिएगा और उसके अंदर देखिएगा कि आ-, उस टाइम पर आपका वीक एरिया क्या था। इस टाइम पर आपको वो वीक एरिया ना लगे, लेकिन जब आप एग्जाम देते हैं तो आपका वो वीक एरिया निकलकर सामने आ जाता है। तो पिछले मार्कशीट से आप देखिएगा कि कहाँ पर आप वीक थे और उस सब्जेक्ट को पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था। आगे और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आएंगे, वीडियो स्किप नहीं करनी। अगर जो आप अब वीक एरिया की बात होगी, अब स्ट्रॉन्ग एरिया की बात करते हैं। देखिए जो आपके स्ट्रॉन्ग एरिया होंगे उनको आपको बेसिक से पढ़ने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए आपकी ईवीएस काफी अच्छी है तो आपको अपना टाइम यूटिलाइज करना है। Simply utilize your time to work on your weak areas. अपने स्ट्रॉन्ग एरियाज को आपके अं-, आपको ज्यादा टाइम नहीं लगाना कि आप उनको भी बेसिक से पढ़ना शुरू कर दें। नहीं, आपके पास पांच सब्जेक्ट हैं तो जिसमें आप अच्छे हैं उसकी क्रीम क्रीम चीजों को पढ़िए, लेकिन जिसमें आप टफ हैं या जिसकी वजह से आप पिछली बार क्लियर नहीं कर पाए थे उस सब्जेक्ट के ऊपर ध्यान दीजिए। ठीक है, अब बुक्स की बात करते हैं। देखिए यहां पर एक चीज मैंने लिखी है कि the books are the most loyal and trusted friends you can ever have. यानी कि बुक्स ही एक ऐसा दोस्त होती है दोस्त जिसके ऊपर आप विश्वास कर सकते हो, और इससे ज्यादा बेनिफिशियल कुछ भी नहीं होगा CTET के एग्जाम में बुक से ज्यादा। कई स्टूडेंट्स सोचते हैं कि सिर्फ वीडियोज से ही जो है हम क्लियर कर लेंगे, लेकिन बुक से एग्जाम क्लियर होते हैं, चाहे ये आपके पास फिजिकल फॉर्म में हो, चाहे पास आप ई नोट्स से पढ़ते हो। आजकल एप्लीकेशन के अंदर ई नोट्स भी आ गए हैं, जैसे मेरी बैक टू स्कूल की एप्लीकेशन के अंदर सारे ई नोट्स हैं। तो आप अगर बुक्स मेरी बैक टू स्कूल की उससे पढ़ते हैं तो कोई रोक नहीं पाएगा आपको। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, इंस्टॉल कर लेना, सब्सक्रिप्शन ले लेना, यू आर हंड्रेड परसेंट क्लियर. तो बुक्स की इंपॉर्टेंस को भूलना नहीं है CTET के एग्जाम में, आपको आपको बुक्स पढ़नी है। अब कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी है, देखिए देखिए आपके पास कम से कम एटलीस्ट वन मेजर बुक होनी चाहिए हर सब्जेक्ट के बारे में। आपने एक मोटी गाइड देखी होगी जिसके अंदर हर सब्जेक्ट के नोट्स होते हैं या हर सब्जेक्ट के टॉपिक्स होते हैं, पूरा सिलेबस उसमें CTET का होता है। आपके पास हर सब्जेक्ट की एक बुक तो होनी चाहिए। अगर आपके पास बुक भी नहीं है तो आपके पास ई नोट्स तो होने चाहिए हर सब्जेक्ट के, ये आप मेक श्योर करके चले। उसके अलावा अगर आपको बुक्स पढ़नी है तो बेस्ट बुक्स होंगी एनसीईआरटी की पहली से पांचवीं तक पेपर वन वालों के लिए, और एनसीईआरटी की पहली से आठवीं तक की बुक्स होंगी सेकंड पेपर वालों के लिए। कई बार क्वेश्चन ये भी आता है कि सर एनसी, एनसीईआरटी की बुक्स कैसी होती है। NCERT books are the best for CTET exam and you will able to clear CTET exam if you try these points. तो एनसीईआरटी की बुक्स पढ़नी है पहले से पांचवीं तक की और पहले से आठवीं तक की पेपर वन और टू वालों को। अब बुक्स के बाद दोस्त आपको क्विजेस स्टार्ट करने हैं। Basic, start from the basic and try the quizzes, यानी कि हर सब्जेक्ट को आपको क्विजेस भी करने पड़ेंगे। अब ऐसा नहीं है कि आप एक सब्जेक्ट में बहुत वीक हैं तो उसको पढ़े बिना डायरेक्ट आप क्विज करेंगे, नहीं, जिस सब्जेक्ट में आप अच्छे हैं उसके तो डायरेक्ट आप क्विज लगाइए, लेकिन जिस सब्जेक्ट में आप कमजोर हैं पहले उसका कंटेंट पढ़िए, बेसिक से कंटेंट, और फिर बेसिक कंटेंट पढ़ने के बाद आप क्या करिए, क्विजेस लगाइए उसके। ठीक है दोस्त, अब जैसा मैंने बताया कि आपको Child Development और Pedagogy का सेक्शन हमेशा कंफ्यूज करता है, सिर्फ इसीलिए नहीं कि ये आपको टफ लगता है, ये इसलिए कंफ्यूज करता है क्योंकि आप CDP के चक्कर में बाकी सब्जेक्ट की पेडागोजी को भूल जाते हो, या यूट्यूब पर जो आप चीज़ पढ़ते हो वो होती है Child Development की, लेकिन आपको सब्जेक्ट पेडागोजी बनाकर पढ़ा दी जाती है और आप लोग सेटिस्फाई भी हो जाते हैं। यही बेवकूफ़ बनाने की तकनीक चली हुई है यूट्यूब पर। आपको बेवकूफ़ नहीं बनना है, आपको Child Development Pedagogy को बहुत ज़्यादा फोकस नहीं देना है, फोकस तो देना है इसके ऊपर, लेकिन बाकी सब्जेक्ट की पेडागोजी के ऊपर भी आपको फोकस देना है। उसके बाद दोस्त CDP के अंदर आपको क्या पढ़ना है, इसके बाहर अगर आपको कोई CDP के अंदर पढ़ाए तो समझ लेना बकवास कर रहा है। CDP के अंदर आपके पूरे 30 के 30 नंबर इन्हीं के अंदर से आएंगे। Theories of intelligence, theories of child development, learning theories, intelligence theories, assessment and evaluation, concept of psychology. दोस्त मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके यहां से आएंगे। इंक्लूसिव एजुकेशन और पिछड़े हुए बच्चों का अगर आप टॉपिक और ऐड कर दें तो इससे बाहर तो कुछ जा नहीं सकता। तो आपकी स्क्रीन के सामने है दोस्त, सिर्फ इतनी चीजें आपको पढ़नी है, लेकिन आप पूरे का पूरा टाइम एक महीना CDP के अंदर ही लगा देंगे, जिससे आपकी सब्जेक्ट पेडागोजी कमजोर हो जाएगी। तो सिर्फ CDP के अंदर ये देखो, बाकी का टाइम कंसेप्ट के लिए जो आपकी सब्जेक्ट पेडागोजी है उस पर टाइम लगाओ। अब आपको हर सब्जेक्ट के जो है इंप्रूव करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्त एक क्लियर इंसाइट आपकी प्रिपरेशन पर होगी अगर आप जो है हर सब्जेक्ट को इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि मेरा एक दोस्त था, उसका मैथ्स कमजोर था, उसने मुझे बोला कि सर मैं एक काम करूंगा, उस टाइम पे तो दोस्त बोलता था, बोला कि विप्लव एक काम करूंगा यार मैं, कि मैथ्स को छोड़ दूंगा, बाकी सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग कर लेता हूं, वैसे भी मैथ्स मुझे आएगा नहीं। बिल्कुल नहीं होगा। अगर मैथ्स के अलावा एक और चीज़ थोड़ा सा आपके आउट ऑफ कंट्रोल आ गई तो आप तो वहीं पर हथियार डाल दोगे। तो हर सब्जेक्ट के आपको एमसीक्यू ट्राई करने हैं, क्योंकि मैंने देखा है 100 में से 90 बच्चे ज़्यादातर CDP ट्राई करते हैं और यहीं पर वो मार खा जाते हैं। अब नोट्स कैसे बनाने हैं, देखिए इस टाइम पर एक महीने में भी आप शॉर्ट नोट्स बनाएंगे। अब आप बोलेंगे सर शॉर्ट नोट्स हम क्यों बनाएं, इतना तो टाइम भी नहीं है, लेकिन आपको बनाने पड़ेंगे, क्योंकि जो शॉर्ट नोट्स होते हैं वो आपकी एबिलिटी को इंक्रीज कर देते हैं फोकस करने की। ये आपकी एक तरीके से और हेल्प करेंगे किसी भी सब्जेक्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए, और किसी भी इंफॉर्मेशन को जो आप पढ़ते हैं उसको इफेक्टिवली जो है प्रोसेस करने के लिए आपने देखा कि जो चीज़ आप लिखते हैं वो आपके माइंड में प्रोसेस हो जाती है। तो शॉर्ट नोट्स बनाएं आप। आप इस वीडियो को देख रहे हो, आप एक हमेशा कॉपी पेन साथ रखें, कोई चीज़ मेरी अच्छी लगे, कोई चीज़ काम की लगे, वीडियो में कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाए, लिख लो उसको कॉपी में। क्यों? क्योंकि जब आपके पास लास्ट के कुछ दिन होंगे तो आप रिवाइज भी कर सकते हैं, और रिवाइज करने के लिए बेस्ट थिंग होती है जो आपने लिख रखी हो, क्योंकि रिवीजन के टाइम पर आपका खुद का लिखा हुआ कंटेंट बेस्ट होता है रेदर देन आप बुक्स के अंदर हाईलाइट करते फिरे। तो प्रिपेयर करने पड़ेंगे आपको नोट्स, ठीक है। और जो नोट्स होंगे दोस्त वो भी बनाएंगे आप all the topics during your CTET preparation. ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक सब्जेक्ट के बनाएंगे, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। क्योंकि ये जो नोट्स बनेंगे ये सिर्फ आपकी फोकस करने की एबिलिटी को एनहांस नहीं करेंगे, लेकिन आप लास्ट मोमेंट पर जब आपके हाथ पैर फूल जाते हैं कि क्या पढ़े, तो आप अपने हाथ के लिखे हुए नोट्स अगर पढ़ेंगे तो आपके लिए सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होंगे। और याद रखना, अगर आप जो है एक ही बुक के अंदर भी बना सकते हैं या डिफरेंट नोट्स भी बना सकते हैं। आप एक ही बुक, एक ही आप जो है अगर कॉपी लें और उस कॉपी के अंदर ही आप अगर हर सब्जेक्ट की बनाने की कोशिश करें तो बना सकते हैं, या अलग-अलग भी आप सब्जेक्ट की कॉपी बना सकते हैं। और जब आप अपने स्टडीज को फिनिश करें, आप डेली पढ़ना शुरू करें, और जब आप डेली पढ़ना शुरू करेंगे और डेली पढ़ते पढ़ते मान लो आज आपने पढ़ाई खत्म कर दी, मैं सुबह आठ बजे पढ़ने लगा और मैंने ग्यारह बजे तक अपनी पढ़ाई खत्म कर दी, तो याद रखना कि आपको डेली रिवीजन करनी है। Try to revise all the important topics on a daily basis. क्योंकि दोस्त आपने एक चीज नोटिस की होगी, मैंने खुद अपने ऊपर अप्लाई की कि पहले तो मैंने एक तरीका अपनाया कि मैं एक हफ्ता पढ़ा, फिर आठवें दिन मैंने जो है क्या किया, जो पूरा एक हफ्ता पढ़ा था उसकी रिवीजन की। दूसरी बार मैंने क्या किया कि डेली मैंने रिवीजन की, जो मैंने पूरे दिन पढ़ा फिर लास्ट में पंद्रह मिनट उसकी रिवीजन कर ली। और एक मैंने किया कि मैं हमेशा डेली पढ़ा और लास्ट में सीधा एग्जाम देने गया, रिवीजन मैंने नहीं की, एक दो दिन पहले की, तो रिजल्ट के अंदर ड्रामेटिकली फर्क था। तो आपको अपनी रिवीजन पता कब करनी है, डेली आप जितना पढ़े डेली उसको निपटाते चलो। छः महीने के रिवीजन आप एक दिन में नहीं कर पाओगे, छः घंटों में नहीं कर पाओगे, या एग्जाम से पहले की रात में नहीं कर पाओगे। तो आप अगर दो घंटे भी डेली पढ़ाई में देते हैं तो बीस मिनट रिवीजन के निकालिए, बिल्कुल नहीं भूलेंगे आप चीज़ों को। डेली रिवीजन करने से आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल बढ़ेगा और आपके नंबरों के अंदर बहुत ज़्यादा इजाफा होगा दोस्तों, ठीक है। आप याद रखना कि जितने भी इंपॉर्टेंट थियरीज हैं वो अपनी नज़र में से निकाल लेना, जितने भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है उनकी न, उनके ऊपर से नज़र निकाल लेना, और जितने भी मैथ्स के अंदर जो बेसिक फॉर्मूला है वो भी आपको देखने को पड़ेंगे। क्योंकि मैथ्स के अंदर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, मैथ्स के अंदर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पर जो है महसूस करते हैं बहुत बड़ी दिक्कतें, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों प्रीवियस ईयर पेपर की। आठवां पॉइंट मैं आपको बताना चाहता था प्रीवियस ईयर पेपर का, क्योंकि CTET का जो एग्जाम देखा है वो बेसिकली देखा जाता है एक जैसा। अब तक जितने भी CTET के एग्जाम आए हैं वो लगभग एक जैसे ही हैं, एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। तो आपको प्रीवियस ईयर देखना पड़ेगा, क्योंकि जब आप प्रीवियस ईयर देखेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट जो अपीयर हुए थे वो क्या गलती करके आए जिससे कि उनका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ। यानी कि रेगुलरली आप अगर प्रीवियस ईयर के question paper solve करोगे तो ये एक की है आपके हाई स्कोर करने की, क्योंकि सेम ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम, एग्जाम में आएंगे। याद रखना, you should regularly solve previous year question papers because it is the key to score high, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके आगे भी एग्जाम में आएंगे। और दोस्त याद रखना कि जब भी आप प्रीवियस ईयर को जो है ट्राई करें, आपने मान लो अभी पहली बार एग्जाम देने जाओगे आप, तो इससे पहले जितने भी CTET के एग्जाम हुए आप उनको करके देखो एक बार डेढ़ सौ क्वेश्चन को, और आप ये देखो कि प्रीवियस ईयर में मेरे कितने नंबर आ रहे हैं। तो मैं गारंटी देता हूं जितने आपके आज के टाइम पर प्रीवियस ईयर में नंबर आ रहे हैं उससे पांच या सात नंबर ऊपर ही आएंगे अगली बार, अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ोगे। तो याद रखना, घर पर ही आपको पता लग जाएगा कि आप तैयार हैं या नहीं। आप क्यों? क्योंकि आपको अपना स्कोर एनालाइज करना पड़ेगा हर बार ईच अटेम्प्ट में, जब आप एक जगह पर बैठकर डेढ़ सौ क्वेश्चन करने लगे। ठीक है, हर हफ्ते आप अपने स्कोर को मेजर करें और एक प्लान इंप्रूव करें कि मुझे अपनी प्रिपरेशन में कहाँ आगे बढ़ना है। मान लो, मान क्या, मान क्या लो, तीस दिन है आपके, आप चार बार पेपर दो वीकली, डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मिनट के एक जगह पर बैठकर। जब आप पहली बार एग्जाम दोगे तो आप देख लोगे कि भाई इन डेढ़ सौ क्वेश्चन में मेरा कौन सा सब्जेक्ट है जो ज़्यादा टाइम खा रहा है, फिर उसके ऊपर इंप्रूव करो एक, एक बार, एक हफ्ता, फिर अगले हफ्ते करो एक और टेस्ट दो, फिर आप देखो कि आपने कितना इंप्रूवमेंट किया। तो अगर आप डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन इस पूरे एक महीने में चार बार देते हो तो उसमें आपके सामने आपका प्लान अपने आप ही निकल कर सामने आ जाएगा कि आपका जो स्कोर है वो कहाँ पर कम हो रहा है और कौन से सब्जेक्ट को आपको अच्छे से डील करना है। तो ये सबसे मेजर पॉइंट है दोस्त। एक चीज और भी है दोस्त कि जब भी आप जो है प्रैक्टिस ईयर पेपर लगाएंगे तो आपकी एबिलिटीज और आपकी टाइम एफिशिएंसी आपके सामने आ जाएगी। कई लोग बोलते हैं सर हम क्या करें, मुझे पता ही नहीं लगता कि हमारा CTET का एग्जाम क्यों छूट जाता है। वो इसलिए पता नहीं लगता क्योंकि आप डेढ़ सौ क्वेश्चन एक बारी में बैठकर नहीं करते। आप करिए, आप टाइम मैनेजमेंट भी सीखेंगे और अपनी एबिलिटीज का आपको अंदाजा भी हो जाएगा दोस्तों। अब यहां तक जो रुके रहे उनको दूंगा मैं पावर टिप जिसके बारे में हमने बात की थी, pro tips to score high in CTET exam. पांच नंबर और ज्यादा बढ़ेंगे अगर आपने ये वाला पोर्शन भी देखा, क्योंकि Negative Marking तो CTET के अंदर बिल्कुल भी नहीं है, इसीलिए आप सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो try to attempt all the questions, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़कर आना है, फियरलेसली बिना किसी डर के आपको हर क्वेश्चन ट्राई करना है, ठीक है। बस आपको सीखना है learn to manage your time wisely, अपने टाइम को वाइजली यूज करना। सबसे पहले आप वो चीज करना जो आपको इजी लगे, इजी टू टफ आपको जाना है। पैसेज की ट्राई डेली करनी है, पैसेज स्पीड से करनी है, हिंदी की पैसेज बहुत ज़्यादा स्पीड से करनी है ताकि English की पैसेज में थोड़ा भी टाइम लगे तो वो आप मैनेज कर पाओ। तो स्मार्टली आपको चीज़ें करनी है, जैसे पैसेज ध्यान से करेंगे, वहाँ पर जाकर नर्वस नहीं होना है, अपने ऊपर विश्वास रख के चीज़ें करनी है। वो क्वेश्चन बिल्कुल नहीं देखने हैं जो आपको नहीं आते। एग्जाम पेपर में मैथ्स में आप थोड़े कमज़ोर है, जाती मैथ्स को देख लिया डर गए आप, बाकी क्वेश्चन नहीं कर पाओगे, तो बाद में करना उन चीज़ों को जो आपको टफ लगती हैं। और एक और इंपॉर्टेंट बात की, जो जनरल कैटेगरी के हैं उनको सिर्फ नब्बे नंबर चाहिए एक सौ पचास में से। ऐसा नहीं है कि जिस जनरल के सौ आ गए और जिस जनरल के पचानवे आ गए उनके अंदर कोई अंतर होगा, नहीं अंतर होगा, सिर्फ आपको स्कोर करना है। नब्बे नंबर आपको स्कोर करने हैं, लेकिन मैं कहूंगा कि एक सौ बीस स्कोर करेंगे जो टिप्स मैंने आपको इस वीडियो में दिए हैं उसको अप्लाई करके। और आप देखेंगे कि सेक्शन वाइज भी कोई कट ऑफ नहीं है। कई बार क्या होता है कि तीस तीस नंबर के पांच आपके सेक्शन है तो हर सेक्शन में पास होना जरूरी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप फियरलेसली एग्जाम की तैयारी करें, इसकी भी आपको कोई दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। और लास्ट में मैं बस आपको ये कहना चाहूँगा कि ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आपको लाइक करना है। लाइक करने के बाद दोस्तों अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना है और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना है, क्योंकि दोस्त जिस तरीके से मैं आप लोगों की तैयारी करवा रहा हूं, आप लोग एक मंथ में बिल्कुल क्लियर करेंगे। और topper tips for how to prepare for CTET in just one month, और जैसा मैंने बताया CTET preparation tips, how to prepare for CTET at home in one month. ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक कर देना, दोस्तों तक शेयर कर देना। तैयारी कर रहे हो CTET की, जुड़ जाओ हमारे चैनल के साथ, तैयारी करवा रहा हूं आपकी। बुक्स चाहिए, नोट्स चाहिए, मॉक टेस्ट चाहिए, हिंदी में चाहिए, English में चाहिए, आपकी सारी दिक्कतों का सॉल्यूशन मैं पहले ही कर चुका हूं, क्योंकि हमने लॉन्च कर दी थी आपकी बैक टू स्कूल की ऐप। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इंस्टॉल करिए, साइन अप कीजिए और सब्सक्रिप्शन लीजिए। ना मात्र का है, CTET एक सौ एक प्रतिशत क्लियर होगा। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। Thanks for watching how to prepare for CTET at home, क्योंकि आप भी प्रिपेयर करेंगे, आप भी क्लियर करेंगे।